दोस्तों, मेरठ का ये वो रहस्यमय कुंड है जहां पर आप पानी भरते रहो भरते रहो, लेकिन इसका पानी न जाने कहां गायब होता चला जाता है। लोगों का मानना है कि यहां पर रिसर्चर न जाने कितनी बार फेल हो चुके हैं और साइंटिस्ट ने अपने हाथ जोड़ लिए हैं। तो दोस्तों, आज इस कुंड से हम उठाएंगे रहस्य का पर्दा। तो वीडियो बड़ी मजेदार होने वाली है, बने रहिए अंत तक हमारे साथ। तो दोस्तों, हमारे साथ यहाँ पर ये बाबा जी मौजूद हैं जो हमको इस रहस्यमय कुंड के बारे में बताएंगे। नमस्कार जी, पहले तो आप अपना नाम बता दीजिए।
नमस्कार जी। योग बाबा सोनलाल।
अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया। अच्छा, थोड़ा सा इसके बारे में बताइएगा कि इसकी क्या कहानी है।
ये यहाँ पे जो मंदोदरी थी वो, वो यहाँ पे स्नान करके सती मंदिर पे पूजा करने जाते हैं।
जी जी। अच्छा अच्छा। अच्छा, रावण की जो पत्नी थी।
पत्नी थी जिसका नाम था मंदोदरी,
अच्छा अच्छा। दोस्तों, लोगों का मानना है कि मेरठ में ही रावण की ससुराल हुआ करती थी और वहीं से जो रावण की पत्नी मंदोदरी है वो रोज यहाँ तक चल करके यहाँ पर पूजा करने आती थी माता सती की। तो उनकी जो आस्था थी और उनकी जो धारणा थी उसकी वजह से ये स्थान बहुत ही ज़्यादा पवित्र माना जाता है और उनका यहीं पर मेरठ में ही कहीं घर बताया जाता है।
इसलिए हाँ ये मतलब लाल कुट गुदड़ी बाजार में है, जहाँ कपड़े वाले जो वो बनते हैं वहाँ का।
जी जी जी। अच्छा अच्छा। जी जी। अच्छा जी, ये बताइएगा, जैसे बरसात वगैरह होती है और इसमें ट्यूबवेल वगैरह सभी जब पानी भर दिया जाता है तो इसमें कितने दिन लगते हैं इसको पानी को नीचे समा जाने में?
इसमें एक दो दिन लगता है सर,
अच्छा, एक दो दिन में पानी पूरा नीचे समा जाता है।
पूरा नीचे समा जाता है।
क्या बात है। तो अच्छा, चलिए एक बार इसको हम नीचे से चल करके देखते हैं कि इसमें क्या ऐसा रहस्य है।
हाँ आइए, ये देखिए।
शायद कुछ हम इसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी दे पाएं और कुछ ऐसा पता लगा पाएं कि क्यों इसमें पानी नीचे समा जाता है।
हाँ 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 हाँ।
और आप देख सकते हैं अभी तो यहाँ पर कुछ भी पानी है ही नहीं।
अब ये देखिए इसमें हमने ये सब चीज़ डाल रखा है, ये रेत वगैरह, बजरपुर सीमेंट वगैरह हर चीज़।
अच्छा अच्छा। जी जी। जी।
और ये बड़े बड़े पत्थर हैं, ये देखिए ये ऐसे है।
अच्छा। जी। जी जी।
मैं जब जब भी यहाँ पे सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा।
अच्छा, मतलब सफलता हमको इसमें मिलती ही नहीं है कि ये, कि ये पानी इसमें रुक पाए।
हाँ नहीं जी,
दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें पानी ना होने के कारण यहाँ पर ये कितनी झाड़ियाँ वगैरह हो चुकी हैं और ये पत्थर यहाँ पर ये मिट्टी देख सकते हैं आप इसमें जम चुकी है।
झाड़ियाँ बजे।
और जैसे कि यहाँ पर बाबा ने बताया है कि ये जो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो पत्थर हैं ये नॉर्मली तो वहीं पर पाए जाते हैं उस इलाकों में, तो वहाँ से ये पत्थर ला करके पहाड़ों से यहाँ पर डलवाए गए ताकि इसमें पानी किसी भी तरीके से रुक सके।
हाँ जी, पहाड़ों में।
ये कुंड है, इसमें हम पानी डालते रहते हैं डालते रहते हैं, इसका पानी गायब कहाँ हो जाता है?
तो ये पानी, इसका पानी धरती में समा जाता है। यहाँ पे कोई भी चीज़ काम नहीं करती, ना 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 आपके फर्श वगैरह में कोई भी चीज़ काम नहीं करती है।
अच्छा अच्छा। अच्छा, थोड़ा सा और बताइएगा कि जैसे इसमें कभी बहुत दिन तक पानी चलाया गया होगा, लेकिन
इसमें काफ़ी पानी चलाया गया था तो इसमें सक्सेसफुल नहीं हुआ।
जी जी। अच्छा, मतलब इसमें यहाँ तक ये जो इसका वाटर लेवल है यहाँ तक कभी इसमें पानी आता है कि नहीं आता है?
हाँ जी, यहाँ पे आता है, हमने भरा भी था काफ़ी, मगर वो सूख जाता है।
अच्छा अच्छा, लेकिन वो सूख जाता है। तो इसकी हमें आप इसे लंबाई या चौड़ाई बताइएगा कि मतलब इसकी डिस्टेंस कितनी होगी इस कुंड की?
इसका जो अंदर है साढ़े तीन सौ मीटर के करीब है ये ये पूरा हर चीज़।
अच्छा अच्छा। अच्छा, तो दोस्तों यहाँ पर ये जो पूरा पार्क है इसको सूरज कुंड पार्क बोला जाता है।
हाँ जी। हाँ जी, सूरजकुंड पार्क।
उसकी जो लंबाई और चौड़ाई वो कितना है डिस्टेंस उसकी?
इसमें जो बताया आपको 740 मीटर पूरा राउंड है ये।
अच्छा अच्छा। जी जी। तो ये यहाँ की जो कुंड की है वो लमसम ऐसे ही होगी 250 से 300 मीटर तक।
हाँ जी।
तो जैसे अभी भी कोई और एक्सपेरिमेंट करने का इरादा है ताकि
अभी काफ़ी लग रहे हैं हमारे जो कर्मचारी वगैरह सब चीज़ है, इसमें काफ़ी चीज़ बनेगी, कुछ नई नई है तरीकों से।
अच्छा अच्छा। जी जी। जी। अच्छा तो जैसे इसमें कोई रिसर्च वगैरह भी कराए जाते हैं, साइंटिस्ट वगैरह भी आते हैं?
बहुत हाँ बहुत रिसर्च कर रखा है।
अच्छा अच्छा।
अभी देखो को, कोई प्लान आएगा तो इसमें तभी हो पाएगा इसके लिए।
जी जी। जी जी। जैसे कि यहाँ पर एक और मान्यता है कि कर्ण ने अपने जो कवच कुंडल इंद्रदेव को इसी कुंड में ही दान किए थे।
इसी कुंड में समाये थे ये।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि इसके जो कहानी है वो कहाँ से जुड़ी हुई है, महाभारत काल से।
और यहाँ पे कोई भी आते हैं तो किसी चीज़ की जैसे भारी बीमारी कोई भी चीज़ होती है तो उसको अगर आप यहाँ पे 740 मीटर का राउंड निकालोगे तो पूरी आपकी बीमारी ये धुल जाएगी ये अंदरों से।
अच्छा अच्छा। जी जी। अच्छा अच्छा। अच्छा, ऐसा भी लोगों की मान्यताएं हैं और यहाँ पर दूर दूर से लोग भी आते हैं।
हाँ जी, यहाँ पे। हाँ जी सर, बहुत दूर दूर से आते हैं।
क्या बात है। अच्छा अच्छा।
इसलिए हमें भी यहाँ पे काफ़ी साल हो गए हैं योग करते हुए।
जी। अच्छा अच्छा। जी जी।
हमने भी पूरा जो योग वगैरह यहीं से सीखा, हर चीज़ से।
क्या बात है, बहुत बढ़िया।
और आज हम पब्लिक को पूरा ठीक कर सकते हैं।
जी।
योग बाबा सोनलाल, सर्वाइकल, मोटापा, गैस, कब्ज, शुगर, ब्लड प्रेशर, कोई भी बीमारी हो बिना दवाइयों के भी ठीक कर सकते हैं।
जी, बहुत अच्छी बात है। जी जी, बहुत बढ़िया। जी जी जी। अच्छा अच्छा। जी जी। जी, चलिए बहुत बढ़िया। तो अगर आपको ये जो रहस्य है वो पसंद आया हो, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को हम यहीं पर करते हैं समाप्त, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।